तो जैसे कि आप देख सकते हो इस वीडियो में जो हम अप्लाई करने वाले हैं इस Sprig के फुल कवर टेम्पर्ड ग्लास को इस आईफोन 13 पे जो हमने अभी अभी जो है परचेस किया। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कोई टेम्पर्ड ग्लास जो है इसके ऊपर लगा नहीं है। तो अभी जो फटाफट से जो है ये Sprig का टेम्पर्ड ग्लास लगाते हैं। इसकी प्राइसिंग यहाँ पे आप देख सकते हो फाइव नाइन्टी नाइन रुपीज़ की प्राइसिंग है। यहाँ हमने फ्लिपकार्ट से इसे जो है ऑर्डर किया था। तो चलिए इसे जो है पहले टेम्पर्ड ग्लास को हम बाहर निकाल लेते हैं, देखते हैं किस तरह से जो है। तो इस तरह की पैकिंग में जो हमें ये फ्लिपकार्ट से रिसीव हुआ है। तो यहाँ पे बस आपको ऐसे ओपन करना है और इसके अंदर जो है आपको और एक ऐसे जो है पैक देखने जो है मिल जाता है। और यहाँ पे आप जो है इसकी मैक्सिमम रिटेल प्राइसिंग और यहाँ पे आप इसका जो है मॉडल नंबर वगैरह सारी चीज़ें देख सकते हो। थर्टीन, थर्टीन प्रो और आईफोन फोर्टीन यहाँ पे लिखा है, लेकिन थर्टीन एंड फोर्टीन के लिए जो है कंपेटेबल है मेरे हिसाब से। और यहाँ पे आप देख सकते हो topaz hardness, scratch resistant, oleophobic coating है और हाई सेंसिटिविटी यहाँ पे इन्होंने बताई है। बॉक्स कंटेंट आप यहाँ पे जो है देख सकते हो। तो चलिए इसे फटाफट से ओपन कर लेते हैं। तो कुछ इस तरह का जो आपको बॉक्स ओपन करने के बाद जो अंदर पहले तो एक किट मिलता है, इंस्टॉलेशन किट। इसमें भी क्या क्या चीज़ें वो देखते हैं। और यहाँ पे जो हमारा ये टेम्पर्ड ग्लास है, इसे भी जो है बाहर निकाल के देखते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसमें जो है कहीं पे भी आपको ब्लैक बॉर्डर देखने नहीं मिलती, जो कि अच्छी बात है। मैंने ये वन प्लस के लिए जो है दो दिन पहले टेम्पर्ड ग्लास जो है मंगाया था, ऑर्डर किया था। इसमें जो है ब्लैक बॉर्डर जो है देखने मिलती है, जिसके वजह से जो है इसके बेजल जो है थोड़े से थिक देखने मिलते हैं, लेकिन यहाँ पे नहीं है, जो कि अच्छी बात है। और किट में जो एज यूजुअल आपको सारी चीज़ें देखने मिलेंगी। तो ये आप यहाँ पे देख सकते हो। पहले तो आपको ये बता देता हूँ कि अगर आप इसे फ्लिपकार्ट से ऑर्डर करोगे, जैसे हमने ऑर्डर किया, तो अगर आपका बाई चांस टेम्पर्ड ग्लास टूटा है तो आप इसे एक्सचेंज नहीं कर सकते। लेकिन अगर आप Sprig के ऑफिशियल वेबसाइट से इसे ऑर्डर करोगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो send image of broken product via WhatsApp, तो विद इन ट्वेंटी फोर आवर जो है आपको रिप्लेसमेंट के बारे में जो ये बता सकते हो। तो ये सारी चीज़ें आपको जो ध्यान में रखनी है। और यहाँ पे भी आप देख सकते हो कुछ सारी चीज़ें यहाँ पे इन्होंने जो है मेंशन की हुई है। यहाँ पे आप ये स्टिकर वगैरह देख सकते हो डस्ट हटाने के लिए। और यहाँ पे एक वेट वाइप है और एक ड्राई वाइप है एज यूजुअल। यहाँ पे एक ड्राई क्लॉथ है ये वाला। और यहाँ पे जो है आपको अच्छे से प्लेन जो है ग्लास को प्रेस करने के लिए जो यहाँ पे ये दिया हुआ है। और अगेन यहाँ पे जो इनकी कुछ चीज़ें, यहाँ पे इंस्ट्रक्शन मैनुअल दिया है किस तरह से आपको जो इसे फॉलो करना है इस प्रोसेस को। तो इस प्रोसेस को जो हम शुरू करते हैं और आपको दिखाते हैं किस तरह से जो हम ये आईफोन 13 को जो है टेम्पर्ड ग्लास अप्लाई करने वाले हैं। तो यहाँ पे जो हम पहले वेट वाइप जो है यूज़ करने वाले ये वाला, तो आपको बस वेट वाइप लेना है। पहले आपके हाथ जो है साफ़ होने चाहिए एकदम, जैसे कि इन्होंने बताया। ये रहा वेट वाइप, ये अल्कोहल के साथ इसे ओपन करके जो आपको अल्कोहल की स्मेल आती है, तो इस तरह से जो आपको इसे रोटेट करते हुए जो यहाँ पे वाइप करना है डिस्प्ले को अच्छे से। कॉर्नर्स भी जो आपको यहाँ पे ठीक से जो है साफ़ करने, वाइप करने। और अभी जो हम यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं ड्राई वाइप को, वेट वाइप जो हमने पहले यूज़ कर लिया है, तो वेट वाइप के बाद बाद जो आपको ये ड्राई वाइप करना है, अगेन फ़ोन को ऐसे लेना है और वेट वाइप के बाद जो है ड्राई वाइप जो है ऐसे ही फॉलो करना है, रोटेट करते हुए डिस्प्ले के ऊपर अच्छे से। वेट एंड ड्राई वाइप जो है यूज़ करने के बाद जो है आपको यहाँ पे और एक जो यहाँ पे एक क्लॉथ मिलता है, तो इसकी अंदर वाली साइड आपको जो यूज़ करनी है इंस्टेड ऑफ बाहर वाली। फिर भी अगर कुछ आपको यहाँ पे कुछ पार्टिकल्स वगैरह दिखते हैं तो अदरवाइज जो आप डायरेक्टली जो है Tempered Glass अप्लाई करने की जो है प्रोसेस जो है कर सकते हो। तो ये अभी हम यहाँ पे प्रोसेस जो है शुरू करते हैं। तो अभी अप्लाई करते हैं टेम्पर्ड को एकदम ठीक से। यहाँ पे आपको जो ऐसे यहाँ पे निकालना है और अभी मैं ध्यान दूंगा टेम्पर्ड को अप्लाई करने की तरफ। और यहाँ पे ब्लैक बॉर्डर नहीं है तो आपका जो है अगर आपके फिंगर वगैरह टेम्पर्ड पे आ गए तो प्रॉब्लम हो सकती है। तो आपको टॉप एंड बॉटम जो है एजेस देख लेने हैं। मैंने ऊपर वाले देख लिया, अभी नीचे वाले देखूंगा। और यहाँ पे मैंने टेम्पर्ड को छोड़ दिया है नीचे। और अभी यहाँ पे जो हम ऊपर या नीचे से अगर इसे प्रेस करेंगे, ऊपर से प्रेस करते तो ये आप देख सकते हो अपने आप जो है आगे आगे जाना जो शुरू हो चुका है। ग्लू जो है खुद से अप्लाई हो रहा है बॉटम तक। और अगर कहीं पे अगर बबल बचे, अभी तो मुझे यहाँ पे बबल दिख नहीं रहे, तो आप जो है इसे यूज़ कर सकते हो जो हमें बॉक्स में आया था। ये देखिए, तो एकदम जो है पूरी तरह से जो है हमारा टेम्पर्ड ठीक से अप्लाई हो चुका है। कभी भी जो बबल वगैरह यहाँ पे आपको देखने नहीं मिल रहा है टॉप एंड बॉटम। तो आप ऊपर से ही नीचे शुरुआत कीजिए। अगर आप नीचे से ऊपर करोगे तो कभी-कभी जो ऊपर की तरफ जो बबल छूट जाते हैं, इसलिए मैंने आपको ऐसे बताया। तो इस तरह से जो आप आपके फ़ोन पे जो है आईफोन या एंड्रॉयड या Sprig के जो है Tempered Glass जो अप्लाई कर सकते हो और आपके डिस्प्ले को जो है प्रोटेक्ट कर सकते हो इस तरह से। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर सकते हो, चैनल को यहाँ पे सब्सक्राइब कर सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में।